सभी को नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, हम वर्ड सीख रहे हैं वो भी एक नए मेथड, पिक्चर मेथड से, ठीक है ना। और आज का जो वर्ड है वो है रेड वर्ड। यानी ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं, इडियम्स हैं जहां पर रेड वर्ड यूज होता है। वैसे तो मैं बताऊं कि हमारी जो लैंग्वेज है उसमें रंगों का बड़ा महत्व है। कलर इतने सारे यूज होते हैं बोलचाल की भाषा में, हम रंग से ही जो है कई अपना जो है मूड और मिजाज जो है बता सकते हैं। कहता है कि क्यों लाल पीला हो रहा है, मतलब लाल और पीला या मतलब गुस्से का प्रतीक हुआ ना, ठीक है ना। उसका चेहरा शर्म से लाल हो गया, गुलाबी हो गया, ठीक है ना, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो हमारी बोलचाल में यूज किए जाते हैं और वो भी कलर के साथ। तो आज का जो वर्ड है वो है रेड वर्ड। तो इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड भी हैं और साथ के साथ हमारी लाइफ में भी यूज होते हैं। तो ऐसे वर्ड्स हम पढ़ने वाले हैं, वो भी पिक्चर मेथड से, जो कि एक नायाब तरीका है वर्ड्स को याद करने का। एक बार देखते ही पिक्चर हमें आपका जो है वर्ड्स के साथ रिलेट होते ही हमेशा के लिए वर्ड याद हो जाता है और आप उसको अपने रूटीन लाइफ में यूज भी कर सकते हो। और जैसे ही मैं बता भी दूंगा कि एग्जाम में भी ये वर्ड्स आए हुए हैं। चलिए शुरू करें आज की क्लास, शुरू करते हैं। पहला ही वर्ड देखिए, जैसे मैंने आपको बताया पैकेट फोर पे हम पहुंच गए हैं और आज का वर्ड जो आप देख रहे हैं that is red word, ठीक है ना। तो इसके लिए भी मैं आज वर्ड कलर भी रेड ही ले लेता हूं बताने के लिए, ठीक है ना। तो पहला ही वर्ड है हमारा, लेकिन उससे पहले तो एक तरीका है कि मैं आपको कुछ वर्ड्स दिखाता हूं और उस वर्ड्स में आपको देखना होता है कि इनमें से कौन-कौन से वर्ड्स आपको आते हैं। ये तरीका तो रहता है ना, फिर आप एक बार पढ़ लेते हैं वन बाय वन। पहला वर्ड है रेड एज अ लोबस्टर, ठीक है ना। Second word is red in the face. अब इसका मतलब क्या है, he is red in the face, ऐसे बोलेंगे तो क्या मतलब होगा। कॉट रेड हैंडेड, हो सकता है इसका आपको मीनिंग पता हो। The red carpet treatment, not a red cent, red hot, red tape, red meat. इधर आ जाइएगा, to see red, roll out the red carpet, paint the town red, in the red, red ticket, red tag sale या रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट, और last one is red letter day. तो ये कुछ वर्ड्स हैं जो हमारी लाइफ में रेड से जुड़े हुए वर्ड्स हैं जो अक्सर यूज होते हैं और इनका एक अच्छा खासा मतलब होता है, अर्थ होता है, मीनिंग होता है। तो एक बार आप दोबारा से पढ़ लीजिए, मैं आपको पढ़ने का फिर मौका दे रहा हूं, तीस सेकंड आप पढ़ें, आपको आते हैं या नहीं आते हैं एक बार मन में आप जो है विचार कर लीजिए, ठीक है ना। मैं देख रहा हूं, वेट कर रहा हूं आपका।
पढ़ लिए? चलिए, तो आपने पढ़ लिए। और अब हमारा पहला ही वर्ड है, जैसे कि आप देख रहे हो रेड एज अ लॉबस्टर। इसका मतलब क्या होता है? जैसे हम किसी को कि he is as red as a lobster, तो लॉबस्टर क्या होता है जी? आइए देखिए पिक्चर। हमारा वर्ड आ रहा है रेड एज अ लॉबस्टर। वैसे आपको बता दूं लॉबस्टर होता क्या है। आप सी फूड अगर आपने कभी टेस्ट किया हो या उसके बारे में सुना हो तो फिश के अलावा ऐसी बहुत सारी दूसरी चीजें भी जो खाई जाती हैं, क्रैब है, लॉबस्टर है। तो ये है लॉबस्टर, ठीक है ना। काफी कॉस्टली बताया जाता है खाने में। अगर आप गोवा वगैरह जहां सी फूड खाया जाता है वहां जाएं तो इस तरह की चीजें वहां मिलती है, नॉर्मली नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। तो इसका कलर भी बिल्कुल रेड होता है। तो अब जब आप सनबर्न के कारण आप इस जो है मैडम के चिक्स आप देख रहे हो बिल्कुल इस इससे मिलते जुलते वर्ड हो गए हैं। तो ए बैड सनबर्न, सन के अंदर, सनलाइट के अंदर जब आप बैठते हो और चेहरा बिल्कुल लाल हो जाता है, तो ऐसे में यूज किया जाता है she is red as a lobster after a day at the beach. Sea beach पर आप काफी देर तक रहने के बाद आपका चेहरा सी से ही जुड़ा हुआ है, तो ऐसे ही बनेगा सी पर, या फिर आप धूप में बहुत ज्यादा देर रहते हो तो ऐसे में आपका फेस बिल्कुल रेड हो जाता है। किसकी तरह? लॉबस्टर की तरह। लॉबस्टर इस क्रैब को बोलते हैं, ठीक है ना। तो आप किसी को कह सकते हैं, किसी का लाल चेहरा देखकर तो आप कह सकते हो she is as as red as a lobster या she is red as a lobster. एक वर्ड याद हो गया आपको। नेक्स्ट वर्ड, अगला वर्ड हमारा देखिएगा, रेड इन द फेस। जब आप बहुत ज्यादा गुस्से में होते हो, कहते हैं क्यों लाल पीला रहा, क्यों इसका तेरा चेहरा देखो गुस्से में लाल हो गया है। ऐसे जब हो जाए तो एंग्री, ठीक है ना, angry red in the face. मैंने एक सेंटेंस भी लिखा है साथ के साथ, my daughter was red in the face after she found her doll was stolen. उसकी डॉल चोरी होने के बाद उसका चेहरा ये ऐसे हो जाता है, बच्चे बिल्कुल लाल हो जाते हैं जब वो गुस्से में रोते हैं तो ऐसे आप देख रहे हो बिल्कुल रेड इन द फेस, गुस्से में, गुस्से में वैसे भी चेहरा लाल पीला होता है, तमतमा जाता है, तो ऐसे में red in the face angry use कर सकते हैं हमारी लाइफ में इस तरह के वर्ड्स भी। अगला वर्ड देखिएगा, next, caught red handed. Caught red handed, red hand मतलब लाल हाथ। देखिएगा, catch someone in the act of doing wrong, गलत काम करते हुए पकड़े जाना। इसका सीधा सीधा मतलब है उसको हमने रेड हैंडेड पकड़ लिया, रंगे हाथों। आप हिंदी में भी यूज करते हो तो एक वर्ड यूज होता है, उसको रंगे हाथों पकड़ा गया। रंगे हाथों मतलब गलत काम करते हुए, गलत काम करते हुए। The thief got caught red handed with their hands in the pocket. जेब में हाथ डाले थे तो ऐसे ही देखो वर्ड से भी दिख रहा है और आदमी डरा भी हुआ है। कत्ल करने के बाद जब हाथ पे लाल लाल खून लग जाता था उसको वहीं ऐसे देखते हैं ना फिल्मों में, किसी को कोई चाकू घोप के चला गया और आप जाके देखते हो और चाकू निकालते ही आपके हाथ पे भी रेड ब्लड लग गया और आप रेड हैंडेड पकड़े गए। ऐसे ही होता है ना। अरे हमारी हिंदी फिल्मों में मिथुन चक्रवर्ती के साथ अक्सर ऐसा ही तो होता है, है ना। चाकू कोई और घोप गया और पकड़ा गया मिथुन चक्रवर्ती, देखते हैं ना, धर्मेंद्र भी पकड़ा गया कई फिल्मों में। तो कैट कॉट या कैच रेड हैंडेड, रंगे हाथों गलत काम करते हुए पकड़ा जाना, ये हमारी लाइफ में बहुत बार यूज होता है। अंग्रेज भी इसी तरह के वर्ड यूज करते हैं और हम भी, रंगे हाथों या red handed. Next word is the red carpet treatment. Red carpet welcome भी होता है और रेड कारपेट ट्रीटमेंट होता है। लाल चटाई का स्वागत। आप देखिए, to give someone special treatment, किसी को खास तरह का ट्रीटमेंट देना भाई, खास तरह का रेड कारपेट ट्रीटमेंट। जैसे ससुराल में दूल्हा पहली बार जाता है, ससुराल में जब दूल्हा होता है वो दूल्हा तो एक जो है उसको शाही स्वागत मिलता है, दूसरी विजिट पे भी शाही मिलता है, तीसरी पे भी थोड़ा ठीक ठाक सा शाही हो जाता है। और जैसे जैसे ससुराल की विजिट बढ़ती चली जाती है, पहले तो जीजा जी जीजा जी और फिर फूफा जी फूफा जी, जैसे जीजा फूफा में कन्वर्ट होता है तो फिर वहाँ रेड कारपेट नहीं, फिर तो आपको ऐसे ही इमरान के लिए जैसे डोरमेट मिलता है और मोदी के लिए रेड कारपेट। एक बार खबर छपी थी कि कहीं विदेश में किसी दूसरी कंट्री में दोनों ही प्रधानमंत्री बुलाए गए, मोदी जी भी और इमरान भी, पाकिस्तानी अपना पड़ोसी। तो उसके लिए क्या लिखा गया, इमरान के लिए तो डोरमेट बिछा दिया, लाल रंग की चटाई बस थोड़ी सी, और मोदी के लिए आप देख रहे हो पूरा रेड कारपेट वेलकम किया गया। तो आप कह सकते हो red carpet treatment to give someone special treatment, ठीक है ना, यानी the PM of India gets the red carpet treatment, हमेशा रेड कारपेट ट्रीटमेंट मिलता है। अगला वर्ड, नेक्स्ट वर्ड इज, हाँ, not a red cent, not a red cent. अभी सेंट क्या होता है, आपने सुना होगा सेंट परसेंट। जैसे हमारे यहाँ पैसा होता है, रुपया होता है, ठीक है ना, ऐसे ही अगर आप देखें सेंट, पेनी, पाउंड, डॉलर, अलग अलग देश की अलग अलग कंट्री है, तो वहां पर जो सेंट है वो एक छोटी यूनिट है, स्मॉल यूनिट है, और हंड्रेड सेंट होने पर एक बड़ी यूनिट बनती है। तो रेड सेंट जो है लाल रंग के छोटे सिक्के होते हैं। अगर आपके पास, आप यूं कहो I have not a red cent, मेरे पास एक धेला भी नहीं है, ऐसे बोलते हैं ना हमारे यहाँ, अरे एक धेला नहीं जेब में, तो हमारे धेला, और भाई आपका जो है कोड़ी, दमड़ी, ये सारी जो है यूनिट होती थी किसकी, आपकी करेंसी की, ठीक है ना। तो ऐसे ही सेंट भी एक यूनिट है, और रेड सेंट का मतलब होता है सबसे छोटी unit of a currency, small unit of a currency. जैसे हमारे यहाँ अब सबसे स्मॉल यूनिट क्या है, पैसा है, ठीक है। इससे पहले आना, आने से पहले दो कौड़ी, दमड़ी, पाई, ये सारे क्या होता है, पाई पाई जोड़ के घर बना लिया, है ना। कौड़ी के भाव बिक गया, मतलब कौड़ी, कौड़ी क्या होता है, एक वो, वो, वो खेलने वाला होता है ना, आजकल तो वो साज श्रृंगार में यूज होती है। दमड़ी, चम, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, दमड़ी भी एक जो है आपका एक करेंसी का ही पार्ट होता था, अब नहीं है। अब स्मॉलेस्ट जो यूनिट है वो करेंसी को हमारे पास पैसा है। ऐसी सेंट भी है, तो I have not a red cent, एक छोटा पैसा भी नहीं है जेब में, ऐसे भी बोलते हैं। तो Obama did not have a red cent, Obama उसके पास एक पैसा भी नहीं था, कब, जब वो प्रधानमंत्री बनने से पहले। जी नेक्स्ट वर्ड पढ़ते हैं, red hot, spicy food. Red hot का मतलब था बिल्कुल चटपटा, चटकारेदार, ऐसे वाला, हम्म चटकारे लेकर जब खाते हैं बिल्कुल spicy. The food was red hot, I can't stop drinking water. ऐसे बोलते हैं ना, खाने के दौरान पानी नहीं पिया जाना चाहिए, लेकिन भाई साहब ने कुछ ऐसा खा लिया, आप देख रहे हो मुंह में आग ही लग गई। एक बार क्या हुआ, ऐसे एक अंग्रेज भारत में आ गया। हम लोग तो खूब सारा मसाला और मिर्ची खाते हैं, मिर्च के साथ मतलब खाने के साथ साथ हरी मिर्ची भी ले लेते हैं। अरे लेते हैं ना, कौन कौन लेता है आप जरा लिख के बताना, हरी मिर्च भी खा लेते हैं साथ के साथ। अंग्रेज आ गया और खाने लग गया, उसके बाद फिर वो जाता है बाथरूम और वहां जाकर पानी वानी पीता है और अपना नॉर्मल हो गया। उसके बाद अगले दिन तो पता ही है मिर्च अपना काम कमाल दिखाती है, तो अंग्रेज कहता है अब पता चला इंडिया में धोते क्यों हैं, यहाँ कागज का इस्तेमाल क्यों नहीं होता। आग पकड़ सकता है ना भैया, जबान पकड़ गया। देखिए तो रेड हॉट का मतलब किसी भी फूड को आप कह सकते हैं it is red hot. बहुत ज्यादा मिर्ची अगर हो, स्पाइसी हो, तो आप फूड को कहते हैं कि it is red hot food, है ना। तो आप यूज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। उसको पानी पीना पड़ा, ये कहना चाह रहा है। हाँ बहुत इंपॉर्टेंट, रेड टेप, या इसको दोबारा से इसका नाम लिख रहा हूं मैं, रेड टेपिज्म, ठीक है ना, रेड टेपिज्म। इसका हिंदी में वर्ड होता है भाई लाल फीताशाही, लाल फीता शाही। अभी लाल फीताशाही क्या होता है, काम में देरी होना। आप कुछ फाइल देख रहे हैं, ये टर्म कॉलेज के दौरान भी पढ़ाई जाती है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन करके अगर कोई सब्जेक्ट होता है, पॉलिटिकल होता है, तो वहां पे भी रेड टेपिज्म या रेड टेप वर्ड यूज किया जाता है। इसका मतलब होता है जो फाइल है ना उसके ऊपर एक लाल रंग का टेप बंधा होता है, फीता बंधा होता है, आप देख रहे हो सभी फाइल के ऊपर लगा होता है। और ये टेप जो है ये सिर्फ ऑफिसर या बाबू ही खोल सकता है, अदरवाइज फाइल यूं ही घूमती रहेगी, यूं ही रखी रहेगी। तो वहां से एक टर्म यूज आई है, भाई अभी बाबू नहीं आए हैं टेप बंधा हुआ है, वो खुलेगा तब जब ऑफिसर बाबू इस पर ठप्पा लगाएंगे, खोलेंगे। तो वहीं से निकल कर आता है काम में देरी होना, delay in work due to official formalities. एक टर्म यूज किया जाता है delay in work due to official formalities, that is called red tapism. तो रेड, रेड टेप या रेड टेपिज्म का मतलब होता है गवर्नमेंट में जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें काम में देरी क्या होती है। ये भी स्टेटमेंट दी गई है कि red tapism is the major cause of corruption in India, because due to red tapism it is happening again and again in the, uh, departments, government departments particularly, कि आप किसी फाइल पर फीता खोलो ही ना, और कैसे बोलते हैं फाइल पर पहिया लगेंगे और नोट वाले रोल करके पहिया लगाओ, फाइल अपने आप चलती रहती है। तो वहां से ये वर्ड यूज करके आएगा, I have to go through so much, क्या कहते हैं, I have to go through so much red tape just to get my passport. Go through होना चाहिए था, सॉरी मैं भी कोई बीच में कह सका। I have to go through so much red tape या रेड टेपिज्म कह सकते हो आप, just to get my passport. Passport बनवाना हो, लाइसेंस बनवाना हो, गवर्नमेंट का कोई भी काम हो, रेड टेपिज्म होता ही होता है वहां पे। ये बात हम कहना चाह रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड इज, अगला वर्ड क्या है, देखो रेड मीट कॉमन वर्ड है। रेड मीट होता है बीफ, यानी बड़े पशु का मीट जो होता है, बड़े पशु का, खासकर बड़ा पशु कौन होता है, गाय भैंस, ठीक है, या उससे भी बड़ा। बड़े जो पशु होते हैं, गाय के लिए भी, आप काऊ के लिए भी एंड बफेलो के लिए भी हम रेड मीट का यूज करते हैं, ठीक है ना। The doctor told me not to eat a lot of red meat. बहुत सारी कंट्रीज में या बहुत सारे लोग जो है रेड मीट भी खाते हैं कुछ कम्युनिटीज में, तो अच्छा नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, to see red, to be angry. अब ये देखो जरा, to see red, the bull saw red when someone showed it red cloth. आप देख रहे हो लाल रंग देखते ही बुल क्या करता है, है ना। ये तो आपने बुल फाइट तो देखी हुई है। और इस तरीके से आप to be angry, see red, the bull see red, यानी जब मैं उसके सामने गया तो ही सॉ रेड, मतलब गुस्से में हो जाना, तो अभी पढ़ा था ना। चलिए तो नेक्स्ट वर्ड इज, आप देख रहे हो, ये कंपैरिजन कर सकते हो आप। रेड कपड़ा इस भाई साहब ने दिखाया और इसको, इसका क्या हल कर दिया। To see red, to be angry, the bull saw red when someone showed it. It use करते हैं बुल के लिए, ठीक है ना, या ही भी कह सकते हो यहाँ पे। समवन, अच्छा, so roll out the red carpet, ये भी रेड कारपेट ट्रीटमेंट या रेड कारपेट वेल, वेलकम जैसा ही वर्ड होता है। रोल आउट रेड कारपेट, जब मैं वहां गया तो मेरा बड़ा स्वागत हुआ, ऐसे आप कहो ये they rolled out red carpet when I reach there, ठीक है ना। जब मैं वहां पहुंचा, roll out, roll out red carpet, roll का, रोल इन का मतलब होता है लपेटना, रोल करना, और रोल आउट मतलब होता है उल्टा खोल देना। तो भाई साहब ऊपर से लेके आए हैं और रेड कारपेट को रोल आउट कर रहे हैं। तो समवन स्पेशल ट्रीटमेंट, तो किसी को सम, स्पेशल ट्रीटमेंट देने का मतलब होता है roll out red carpet when she entered, जब वो एंटर किया उसने, दुल्हन ने, everybody rolled out red carpet, सभी ने रेड, रेड कारपेट को रोल आउट कर दिया, मतलब दिल खोल के स्वागत करना, बड़ा स्वागत करना, शाही स्वागत करना, ठीक है ना। तो रोल आउट रेड कारपेट का मतलब भी शाही स्वागत हो जाएगा। पेंट द टाउन रेड, नया वर्ड है। Have a great party time, have a great time या पार्टी या कोई भी ट्रीटमेंट आप देते हो तो उस सेंस में हम यूज करते हैं। Let's paint the town red, let's paint the city भी लिख सकते हो यहाँ पे, कुछ किताबों में आपको सिटी वर्ड भी मिलेगा। Let the paint, let paint the, let the paint, paint the town red, sorry मैं अटक गया था। My friend painted the town red when I topped the exam. अब ये भाई साहब कह रहे हैं, कोई भी एक पकड़ लो, हाँ ये रहे, ये रहे, ए, ये रहा, हाँ ये जनाब कहते हैं कि अरे मैडम है तो इन भाई साहब को कह लो, ठीक है ना। My friend paint the city या town red when I got selected या when I top the exam. देखो लाल लाल ही कर दिया सब जगह, सब लाल पहन के आए हुए हैं, है ना। पेंट द टाउन रेड, सब जगह लाल लाल कर दिया, मतलब खूब एंजॉय किया, लाल गुलाल फेंक कर मजा, मजाक जो है मजा लिया गया, इसका मतलब मजे किए गए, party time. Let's paint the town red, आओ पार्टी करें। अगला वर्ड, ओए होए, in the red. In the red का मतलब क्या होता है? ओ मनी, मतलब कर्ज में होना, कर्ज। अरे रुको रुको, यहां से करना था, कर्ज। ओ का मतलब क्या होता है? कर्ज, कर्ज में होना, ठीक है ना। अरे अगला था भाई, ये रहा, सॉरी, कर्ज, उस पे क्यों लिख दिया मैंने, हाँ, in the red owe money, कर्ज में यानी पैसा लेना। ड्यू टू लॉकडाउन, लॉकडाउन की वजह से most of the people are in the red, ज्यादातर लोग भाई कर्ज में हो गए हैं, बिल्कुल सब हो गए हैं, सबको दिक्कत आ रही है। इसने देखो लाल रंग का पर्स लिया था लेकिन खाली है बेचारी का, कुछ है ही नहीं, ठीक है ना। She is in the red, मतलब रेड पर्स में तो पैसा होना बनता है, लेकिन यहां पर भी कुछ नहीं है। ये देखो बेचारी बुरी तरीके से रो भी रही है। She is in the red, मतलब रेड पर्स है लेकिन पर्स में कुछ नहीं है। She is in the red, मतलब रेड पर्स का मतलब है खाली पर्स। कुछ ऐसे जोड़ के देख लो, I am in the red, मुझे, मैं कर्ज में हूं, मैं अभी पैसा नहीं दे सकता। किसी से पैसा मांगो आजकल, भाई पैसा दे दे, कुछ जरूरत है, नहीं यार, I am also in the red, I am already in the red, मतलब मैं भी, मुझे भी किसी और का पैसा देना है। आप इस तरीके से टर्म्स यूज कर सकते हो, एग्जाम में तो जरूर जरूर पूछी जाती है, ठीक है ना। नेक्स्ट इज रेड टिकट आइटम, बहुत खूबसूरत शब्द है, आजकल यूज किया जा सकता है, आप अपनी बोलचाल की भाषा में जरूर यूज करना। रेड टिकट का मतलब होता है स्पेशल आइटम। किसी के ऊपर लाल रंग की एक टिकट आप लगा दो इस तरीके से और लिख दो रेड टिकट, मतलब आप कहते हो these caps are red ticket items. अरे रंग बिरंगे भाई रेड टिकट है। अब होता है ना कई चीजें जो बहुत ही स्पेशल आइटम होते हैं किसी भी, किसी भी खास जगह के, कुछ कंपनियां कुछ ब्रांड ऐसी स्पेशल चीजें बनाते हैं। तो यहां पर इस शोरूम के अंदर जो free red item when you buy, एक इसका मतलब ये भी होता है रेड टिकट का मतलब जब आप कोई भी कहीं से भी कोई भी एक चीज खरीदो किसी बाजार में किसी दुकान से, और वो कहते हैं कि कुछ भी लेने पर आपको एक कैप फ्री मिलेगी, तो इसको भी आप कह सकते हो रेड टिकट आइटम या प्रोडक्ट, कुछ भी कह सकते हो रेड टिकट आइटम। आ, इसका मतलब ये भी होता है स्पेशल आइटम भी होता है, फ्री आइटम भी हो सकता है। रेड टिकट इस तरीके से हम यूज किया जा सकता है। आप कई बार ऐसा होता है ना, एक हजार रुपये का सामान खरीदो, एक किलो चीनी फ्री। आजकल कोई है, एक शहर में कोई मॉल खुला, उस पर ऐसे लिखा हुआ था, तो अब वो वन के जी शुगर वो क्या है, रेड टिकट आइटम हो गया वहां पे। अगला रेड टैग, अब किसी के ऊपर लाल रेड टैग करके ये लगा दिया, इसका मतलब क्या है, स्पेशल सेल है। रेड टैग सेल का मतलब है स्पेशल सेल। आप देख रहे हो ये दस हजार डॉलर विद क्या है, new V W models with discount up to ten thousand dollar है इसका मतलब, और बिलो एम एस आर पी या means more jingle in your pocket. तो इस पे लिखा भी हुआ है year end red tag sale. Red tag sale का मतलब है बड़ी और खास सेल होती है। एक बार मैं किसी शॉप पे गया, ये शिमला के मॉल की जो है बात है, अक्सर लोग लिखते हैं कि इस चीज पर कोई भी आइटम है, एक शॉल की जो है दुकान थी, शॉल जो होती है पश्मीना शॉल, कश्मीरी शॉल, तो उसने पता क्या लिखा हुआ था, अक्सर लोग लिखते हैं कि इस पर आपका 75% सेल है ना, यानी बड़ा अमाउंट, तो या फिर 90% सेल। उस दुकान पर 90% सेल लगी हुई थी, लेकिन उन जनाब ने अलग से लिखा हुआ था। उसने क्या लिखा हुआ था, आप इसका देखना कैसे लिखा हुआ था, इसका इसकी कीमत का केवल 10% पे करें, 10% ऐसे कुछ लिखा हुआ था। ये बिल्कुल अट्रैक्टिव है, यानी जितनी कीमत उसका केवल 10% आपको देना है, है ना, डिफरेंट। तो ऐसी जब सेल होती है तो उसको बोलते हैं red tag sale. Next word is, अगला वर्ड देखो, रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट।
हाँ, मैं सोच रहा था ये वर्ड पढ़ाऊं कि ना पढ़ाऊं, लेकिन वर्ड है तो भाई पढ़ाना पड़ेगा, भाषा का हिस्सा है और इस तरह की ये हमारे समाज का हिस्सा है, ये चीजें होती भी हैं। तो you must know the correct word, exact word, कोई आपके सामने यूज करे आपको मूर्ख ना बना पाए, इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं। एक सलीके से पढ़ते हैं। रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट होता है area with sex workers and prostitutes, जिस एरिया में अब पर्टिकुलरली सेक्स वर्कर्स या प्रोस्टिट्यूट्स होते हैं, वेश्याई होते हैं, वेश्यालय होते हैं, उस एरिया को इंग्लिश में red light area, red light zone या रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है। तो आप देख रहे हो किसी फॉरेन का एक फोटो मैंने यहां लगाया हुआ है, तो यहां पर लिखा भी हुआ है रेड लाइट सीक्रेट्स। अब है तो है, अब लाल लाल रंग है और उस गली में इस तरह के अगर प्रोस्टिट्यूट्स रहते हैं तो आप उस एरिया को रेड लाइट जोन या रेड लाइट एरिया कह सकते हो। अगर आप एक अच्छी ऑफिसर की तैयारी कर रहे हो तो आपको इस तरह के वर्ड्स भी पता होने चाहिए, ठीक है ना। तो all countries have a few red light districts in the city. हर बड़े शहर में red light zone, red light districts, red light streets होती हैं। ये लाइसेंस्ड होती हैं, सरकार इन लोगों को अपनी तरफ से लाइसेंस प्रोवाइड करते हैं अपना इस काम में इन्वॉल्व होने के लिए, इस काम को आगे बढ़ाने के लिए। समझ में आई मेरी बात? दिल्ली, बॉम्बे, कलकत्ता, इस तरह के जो बड़े शहर हैं वहां सुनने में आता कि रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड इज अगला, हाँ, रेड लेटर डे। ये बहुत बार पेपर में आया है, red letter day. Red letter day का मतलब होता है इंपॉर्टेंट डे, कोई खास दिन, शादी वाला दिन, कोई बच्चा आपके घर में पैदा हुआ है, एग्जाम का रिजल्ट आया है, नौकरी लगी है, है ना, लॉटरी लगी है, छोकरी मिली है, कोई भी ऐसा दिन जो आपके लिए हो, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं रेड लेटर डे, यानी खास दिन। When I got my offer letter it was a red letter day of my life. इन भाई साहब को लाल रंग का लेटर भी मिला हुआ है और इसके ऊपर लिखा भी हुआ है जॉब ऑफर लेटर, यानी जॉब के ऑफर लेटर को भी आप एक रेड लेटर डे मान सकते हो, ठीक है कि नहीं है? चलिए तो, तो ये थे आपके सारे वर्ड्स, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक मिनट वो वाले वर्ड्स एक बार दिखा दूं ताकि आप एक बार वर्ड्स पहचान लें। चलिए तो दोबारा से हम पहुंच गए हैं यहां। अब देखें, आपको शायद वर्ड्स आते होंगे जरूर। रेड एज अ लॉबस्टर, इसका मतलब क्या हो गया? ठीक है, एज रेड एज लॉबस्टर मतलब लाल चेहरा होना सनबर्न के कारण। Red in the face, red in the face गुस्से में होना, एंग्री होना। कॉट रेड हैंडेड का मतलब क्या हुआ? रंगे हाथों पकड़े जाना, यानी गलत काम करते टाइम। रेड कारपेट ट्रीटमेंट, शाही स्वागत, बड़ा welcome. Not a red cent, खाली जेब होना, I have not a red cent, एक भी पैसा नहीं है। रेड हॉट, स्पाइसी, रेड हॉट फ़ूड, ठीक है ना। रेड टेप, काम में देरी, ब्यूरोक्रेसी, गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेसी, है ना। रेड मीट तो बड़े पशु का मीट होता है, आपको पता ही है। सी रेड, गुस्से में होना। Roll out the red carpet, ये भी रोल आउट करना, कारपेट रोल आउट करना, वेलकम करना। Paint the town red, party time, town को पेंट कर दिया लाल रंग से। इन द रेड, कर्ज में होना, I am in the red, मेरे पास पैसा नहीं है, कर्जा है। रेड टिकट, स्पेशल, कोई स्पेशल आइटम है उस पर रेड टिकट लगा दिया। और रेड टैग सेल का मतलब होता है भारी बड़ी सेल, ठीक है ना। रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट, वही प्रोस्टिट्यूट्स एंड सेक्स वर्कर्स जहां रहते हैं। एंड रेड लेटर डे का मतलब खास दिन, इंपॉर्टेंट डे। मैं उम्मीद करता हूं सारे वर्ड्स आपकी समझ में आ गए हैं और आगे से आप इनको अपनी लाइफ में, रूटीन में यूज करना भी शुरू कर देंगे। चलिए, तो अगले क्लास में फिर कुछ डिफरेंट नए वर्ड्स के साथ मैं आपसे मिलता हूं। आपको जैसा भी क्लास लग रही है मुझे इसका कमेंट में जरूर डाल के बताना, आपको इसमें क्या इम्प्रोवाइज इम्प्रोवाइजेशन चाहिए, क्या इम्प्रूवमेंट चाहिए, वो मैं करने के लिए तैयार हूं। आपका सुझाव मुझे चाहिए ही चाहिए। Thank you, have a nice time, bye bye, take care.